आज के वीडियो में बताने वाली हूँ 2023 में दिवाली कब है। जी हाँ, दिवाली 2023 में कब मनाया जाएगा और मिट्टी की गणेश की पूजा क्यों करना चाहिए। Hello everyone, welcome back to my channel Kunj official, our your channel. कैसे हो आप लोग? I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नीचे बेल आइकन है उसे प्रेस जरूर कर ले ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास है। आज के वीडियो में बताने वाली हूँ, जी हाँ, दिवाली कब है और दिवाली में जी हाँ क्या-क्या करना चाहिए। तो सबसे पहले है दिवाली में सबसे पहले जो होता है हम महिलाओं के लिए, जी हाँ, हाउस की क्लीनिंग। जी हाँ, घर का साफ़ सफाई बहुत अच्छे से डीप क्लीनिंग जो बोलते हैं वो होता है। उसके बाद जी हाँ छोटी दिवाली मनाते हैं, उसके बाद बड़ी दिवाली मनाते हैं। सबसे पहले जम का दीप निकाला जाता है, उसके बाद जो होता है दिवाली मनाते हैं। दिवाली के दिन भी बहुत सारा काम होता है, और घर में दिन में भी बहुत काम रहते हैं। बहुत जगह लोग सारे परिवार फास्टिंग रखते हैं और शाम को जो है वो लक्ष्मी गणेश की पूजा करके उसके बाद ही ग्रहण कर नमक खाते हैं या मीठा खाते हैं। तो मेरे और बहुत लोग पोटली में जी हाँ कमलगट्टा, कौड़ी और पैसा, अक्षत, ये सब चीज़ें रख के पूजा के पास रखते हैं। और उसके बाद पूजा होने के बाद जी हाँ दूसरे दिन उस पोटली को उठा के अपनी तिजोरी में रखा जाता है, ताकि पोटली जो है वो लक्ष्मी का प्रतीक है, इसीलिए लोग तिजोरी में रखता है। और इस दिन जी हाँ मिट्टी का जो लक्ष्मी गणेश है वो अपने घर में ज़रूर लाएं। और अगर आपके पास किसी भी धातु का, जैसे चांदी का हो गया या पीतल का है, तो आप उसको अच्छे से साफ़ करके रखें। कहा जाता है कि एक मंदिर में दो किसी भी भगवान की मूर्ति नहीं रखा जाता है, तो ये गलती ना करें। जी हाँ, अगर आपका व्यापार है, दुकान है या आप रेहड़ी लगाते हैं तो उस जगह पे आप मिट्टी का जी हाँ लक्ष्मी गणेश की पूजा कर सकते हैं, कलश रख सकते हैं। जी हाँ, घर में भी लोग कलश रखते हैं तो उस दिन रख सकते हैं। और अब आइए बताते हैं कि लक्ष्मी पूजा है कब। तो ये कार्तिक के कृष्ण पक्ष में मनाया जाता है और इस बार ये जो है वो दीपावली, दिवाली ये जो है वो बारह बारह नवंबर को मनाया जाएगा, तो आप इस दिन मना सकते हैं। एक बार फिर से मैं बता देती हूँ, 2023 में 12 नवंबर को मनाया जाएगा, तो आप इस दिन मना सकते हो। कैसा लगा आप सभी को हमारे छोटा सा जी हाँ दिवाली वीडियो, प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलना। और जी हाँ, अगर इस दिन धनतेरस के दिन क्या क्या अपने घर में लाएं जिससे आपके घर में लक्ष्मी की बरकत हो। जी हाँ, नमक लाना चाहिए, झाड़ू लाना चाहिए। इस दिन कहते हैं कि इससे लक्ष्मी आपके घर में वास करती है। और जी हाँ, धनिया, जब पूजा आप करते हैं तो धनिया का यूज़ ज़रूर करें और उस धनिए को अपने गार्डन में छींट दे, ताकि कहा जाता है कि जो धनिया है वो जैसे विकास करेगा उस तरह से कहा जाता है माँ लक्ष्मी का वास। जैसे अच्छे से वो गार्डनिंग हो गया, अच्छे से अंकुर गया, अच्छे से वो फरने लगा, खिलने लगा, तो समझ जाइए इसका ये है मान्यता है या मिथ्य है कि इस, इससे क्या होता है कि लक्ष्मी माँ आपके घर में है और जब वो धन, धनिया फल फुला के बीज हो जाता है तो उस बीज को शुभ जगह पे कहीं अच्छी जगह पे रख देना चाहिए।